मेरे परिवार जनों 15 नवेंबर को जब ये यात्रा शुरू ही थी और आपको याद होगा भगवान बिर्शा मुंड़ा की जन्म जैन्ती पर शुरू हुआ था जन्जातिय गवरव दिवस्ता उत दिन और मैंने जार्खन के दूर सुदूर जंगलों में छोटी सी जगा से इस काम का आरंब किया था वन्ना मैं इहां बड़े विज्ञान भोन में या भारत मंडपम में या यशो भूमी में बड़े ठाट बाट से कर सकता था लिगे मैं ऐसा नहीं किया चुनाव का मैदान छोड़कर के मैं खुंटी गया जार्खन गया अधिवाच्यों के बीच गया और इस काम को आगे बढ़ाया और जिद दिन यह अतरा शुरू हुई थी तम मैंने एक और बात कही थी मैंने कहा था कि विख्षीद भारत का संकल्प चार अमरुत स्तंभों पर मजबूती के साथ टिका है ये अमरुत स्तंभ कौन से हैं इसी पर हमें ध्यान केंदित करना है एक अम्रत स्थम्भ है हमारी नारी शक्ती, दूसरा अम्रत स्थम्भ है हमारी युवा शक्ती, तीसरा अम्रत स्थम्भ है हमारे किसान भाई बैन, चौति अम्रत स्थम्भ है हमारा गरीब परिवार मेरे लिए देश की सबसे बड़ी चार जातियां है मेरे लिए सबसे बड़ी जाती है गरीब मेरे लिए सबसे बड़ी जाती है युवा मेरे लिए सबसे बड़ी जाती है महिलाएं मेरे लिए सबसे बड़ी जाती है किसान इन चार जातियों का उत्थान ही अगर भारत को विक्षित बनाएगा और अगर चार का हो जाएगा ना इसका मड़लब सब का हो जाएगा इस देश का कोई भी गरीब चाहे वो जन्म से कुछ भी हो मुझे उसका जीवन स्तर सुधारना है उसे गरीबी से बाहर निकालना है इस देश का कोई भी हुआ चाहे भी उसकी जाति कुछ भी हो मुझे उसके लिए रोजगार के स्वरोजगार के नए आउसर देने हैं इस देश की कोई भी महला चाहे उसकी जाती कोई भी हो कुछ भी हो मुझे उसे ससक्त करना है उसके जीवन से मुश्किले कम करनी है उसके सपने जो दबे पड़े है ना उन संपनों को पंख देनी है संकल्प से भरना है और सिद्धी तक उसके साथ रह करके मैं उसके सपने पूरे करना चाहता हूँ इस देश का कोई भी किसान चाए उसकी जाती कुछ भी हो मुझे उसकी आय बढ़ानी है मुझे उसका सामर्थ बढ़ाना है मुझे उसकी खेती को आधूनिक बनानी है मुझे उसके खेती में जो चीजे उत्मादित होती है उसके मुल्य पृति करनी है गरीब हो, युवा हो, महिलाएं हो और किसान ये चार जातियों को मैं जब तक मुश्किलों से उबार देता नहीं हूँ मैं चैन से बैठने वाला नहीं हूँ बस आप मुझे आशिरवाद दीजिए ताकि मैं उतनी शक्ति से काम करूँ कि इन चारो जातियों को सारी समस्याओं से मुक्तगर दो और ये चारो जाति जब ससकता होगी तो स्वाभाईू ग्रुप से देश की हर जाति ससकता होगी जब ये ससकता होगे तो पुरा देश ससकता होगा